मचली सहर विधान सभाथ 30 वर्सों से एक मुक्त के कमरे में जैरामपूर प्रात्मिक स्वास्तकेन चलाई जा रही है CSC बरसठी के अंतरगत आने वाली ये प्रात्मिक स्वास्तकेन जैरामपूर को लेकर छेत्रवासियों में भारी आक्रोश व्याप्थ है सरकार के आधिकारी तमाम घोशना करने के बावजूद भी चिकित्सा व्यवस्ता नहीं सुधार पा रहे हैं पूरी तरह से जोनपूर में प्रात्मिक स्वास्तकेन की चिकित्सा व्यवस्ता चर्मर आ गई है और अती प्रात्मिक स्वास्केंद जयरामपूर जो सामुदाइक स्वास्केंद बर्षठी के अंतरगत आता है 88 लाक रुपे की सन 1991 में बनाई गई थी लेकिन यह बिल्डिंग पूरी तरीके से धराशाही हो चुकी है और इस बिल्डिंग को चिकिसा विभाग ने रिजक्च कर दिया था इसके बाद चिकिसा विभाग नई बिल्डिंग नहीं बना पाया और एक कमरे में 30 वर्सों से बिल्डिंग चल रही है 26 सीगर ही बड़ा आंदोलर करने की तैयारी में है जहां योगी मोधी सरकार तमाम घोशना कर रही है कि चिकिसा विभास्ता सुद्रेंगे वहीं जौनपूर में पूरी चिकिसा विभास्ता चर्मराती नजर आई और फर्जदाएगी बस यह स्वास्केन चलाया जा रहा है मोख्यमंत्री आरोग मेला के दिन यह कैम्प लगता है सेस अन दिनों पर एक चपरासी केवल कमरे का ताला खोल कर दो-चार लोगों को दो-चार तिकिया दवा देते है कुल मिला करके यह चिकिसा फर्मेल्टी है और जनता चाती है कि बैंकों की तर्ज पर एक कमरे का मकान किराय पल लिया जाए और उसी कमरे के मकान में सिफ्ट किया जाए यह प्रात्मिक स्वास्त केंड जब तक कि इसकी नई बिल्डिंग नहीं बनाई जाती आनता जनता आंदोलन करने के लिए तैयार है देखे मसली सर से अभिशेक उपाज्याई की रिपोर्ट मैं समा सेविजा सिंगन्ना इस समय प्रात्मिक स्वास्त केंडर जैरामपूर हरीपूर में उपस्थित हूँ यहां पर सबसे बड़ी दिक्कत है हमारे सारे चिकिस्षक उपलब्ध है आज मुकमंतरी आरोग मेला का दिन है यहां पर चिकिस्षाले नहीं है यह 30 वर्षों से यह समस्या धेली जा रही है एक कमरे में किसी तरह यह चिकिस्षाले चलाया जा रहा है यह मजबूरी है हमारे चिकिस्षकों की अभी पानी बरसने लगे तो यह सब कहां बाग के जाएंगे अठासी लाग की बिल्डिंग जो है वह टूट खूट करके चर्मरा गई और सारे ठेकेदार और इंजिनियरों ने खा गए तो हम ड़क सार्व से पूछना चाहते हैं सर आप सब को दिक्कत तो बहुत हो रही होगी तो आप सब क्या चाहते हैं कि अस्पताल सीगर से सीगर कहीं बनाई जाए तो यहां तो अभी बरसाथ होने लेगी तब आप लोग क्या करेंगे तो फिर कैम्प को बंद करना पड़ेगा है अच्छा कभी चिकेसाद इकारी महोदय जानपूर यहां आये हैं कि नहीं आये हैं यह अच्छा को पहले वाले रामजी थे रामजी शेग बार मैंने कहा है अब है कि अ कि अ कि इसी एक कमरे में अत्प्राथ्मिक स्वास केंद चल रहा है यह मजबूरी बस चल रहा है हम सभी लोगों की यह मांग है कि बैंकों की तर्ज पर जैसे बैंक वाले किराये पे मकान 25 साल का एग्रिमेंट लेते हैं उसी तरह से आप भी एक एग्रिमेंट लेकर के अस्थाही रूप से इस प्राथ्मिक स्वास केंद्र को चलाया जाए जब आपकी अस्थाही प्राथ्मिक स्वास केंद्र की बिल्डिंग बनेगी तब आप उसमें ट्रांसफर कीजेगा लेकिन बरतमान समय में यह पोजीशन बनाई जाए कि साथ से दस कमरे का एक टेंडर बैंक के लिए जैसे बैंक वाले टेंडर डाल देते हैं वैसे आप भी टेंडर डाल दीजे मानने चीकिसाद अधिक्षक महोदे जोनपूर आप से अन्रोध है कि एक टेंडर डालिए अभी आपको किराय पर मकान मिल जाएगा उसी मकान में यह कायदे से सिफ्ट कर दिया विश्तर सब और रख दिया जाए और स्काइदे का ट्रीश्मेंट है